A rank hunter, episode 227 से लेकर 228 तक। एपिसोड 227 विश्व के कोने कोने से आए पचास हज़ार से अधिक शिकारी, जो विशालकाय गेट से बचाव के लिए यहाँ आए थे, चकित होकर देख रहे थे कि कैसे काले राक्षस वीर के सामने घुटने टेकने लगे। यीशु, काले कवच या काले धुएँ में लिपटे सैनिकों का ये समुद्र अनंत काल तक चलता प्रतीत होता था। इनमें से प्रत्येक प्राणी में अविश्वसनीय मात्रा में जादुई ऊर्जा थी, लेकिन कुछ और भी था जिसने एकत्रित शिकारियों को अपनी आँखों पर और भी अधिक संदेह करने पर मजबूर कर दिया। वह वह वह, क्या ऐसा हो सकता है? ठीक वहीं अंत में, आप देख रहे हैं कि वहीं अंत में क्या है है ना? हाँ, मैं इसे देख सकता हूँ। शिकारियों ने काले सैनिकों की इस सेना की पीठ की ओर इशारा किया, उनका रंग बहुत पीला पड़ गया था। अधिक विशेष रूप से, वे सेना के पीछे तीन काले ड्रैगन की ओर इशारा कर रहे थे जो अपने मालिक के सामने आज्ञाकारी ढंग से अपना सिर झुका रहे थे, जैसे कि वे घर में प्रशिक्षित पालतू जानवर हों या कुछ ऐसा ही। एकत्रित शिकारी अब ये जानकर पूरी तरह अवाक रह गए कि ये ड्रैगन भी इन काले सैनिकों की कतार का हिस्सा थे। मानव इतिहास में पहली और आखिरी बार जो ड्रैगन आया था, वह था कामिश। उस एक प्राणी ने अकेले ही उस समय जीवित लगभग हर एक कुलीन शिकारी को खत्म कर दिया था और पूरी दुनिया विनाश की भयावह आग में फंसने का खतरा था। अब गंभीरता से सोचिए, क्या लोग उस ड्रैगन को बिना किसी अच्छे कारण के अमरज्वाला वाले नाम से पुकारना शुरू कर देंगे? और इसलिए केवल एक ऐसा प्राणी मानव जाति के अस्तित्व को खतरे में डालने के लिए पर्याप्त था, फिर भी अब उनमें से तीन थे। यह मदद नहीं की जा सकती थी कि इन चीज़ों से लड़ने के लिए यहाँ एकत्र हुए शिकारियों को ऐसा महसूस हुआ जैसे उनकी सारी ऊर्जा उन्हें जल्दी से छोड़ रही थी। अगर वे इस सेना के खिलाफ लड़ने का फैसला करते तो क्या होता? शिकारियों ने इन काले राक्षसों के खिलाफ संभावित युद्ध की स्थिति की कल्पना की, जो वर्तमान में झुके हुए थे और महसूस किया कि उनके शरीर में तेजी से रोंगटे खड़े हो गए। और उसी समय वे हंटर वीर की वास्तविक पहचान के बारे में जानने के लिए उत्सुक हो गए, जो उनके सामने इस तरह खड़ा था मानो वह दुनिया की सबसे स्पष्ट चीज़ हो। वीर ने अपनी नज़र ग्रैंड मार्शल बेलियन और अपने नेता के पीछे घुटने टेकते हुए अनगिनत छाया सैनिकों पर डाली। तो यह असली छाया सेना है। इग्रिट ने जो कहा वह सही था। उनके काले शूरवीर ने उनसे मुलाकात करने का अनुरोध किया और कल वीर से हमेशा की तरह गरिमा में तरीके से बात की। महाराज, छाया सेना ने अपनी सारी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। वीर को उन शब्दों को पूरी तरह से पचाने में थोड़ा समय लगा। यह उसके लिए बहुत आश्चर्यजनक था। इसी कारण वह दुविधा में था। वह यहाँ के किसी भी व्यक्ति से बेहतर जानता था कि संप्रभु और शासकों के साथ क्या हो रहा है, साथ ही गेट्स के पीछे की सच्चाई भी। लेकिन बात यह थी कि वह खुद समग्र कथा के बारे में निश्चित नहीं था, इसलिए ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वह दूसरों को यह समझा सके कि यहाँ क्या हो रहा है। नहीं, दुनिया भर से आने वाले इन शिकारियों में से प्रत्येक को गेट को रोकने के लिए राजी करना एक असंभव रूप से कठिन काम था, इससे पहले कि यह मानव इतिहास में सबसे बुरी आपदा बन जाए। और भी, दस हज़ार में से एक मामले में, नहीं, दस लाख में से एक संभावना यह है कि इग्रिट की जानकारी गलत थी, क्या वह इसके दुष्परिणामों को संभालने में सक्षम हो सकता था? इसीलिए वीर ने इंतजार करने का फैसला किया। उसने तब तक कोई निर्णय नहीं लेने का फैसला किया जब तक कि वह अपनी आँखों से सच्चाई की पुष्टि न कर ले, और तब तक इंतजार किया जब तक कि द्वार नहीं खुल गया। और उसका परिणाम अब उसकी आँखों के सामने घुटने टेक रहा था।
वीर ने मन ही मन अपनी लार निगल ली और अपने सैनिकों को देखा। हालाँकि वह इन सैनिकों को पालने के लिए जिम्मेदार नहीं था, फिर भी वह महसूस कर सकता था कि उनमें से हर एक उससे जुड़ा हुआ था। यह एक जटिल नेटवर्क था, जो मकड़ी के जाले की तरह जुड़ा हुआ था। और इस नेटवर्क के ज़रिए अपने मालिक से फिर से मिलने पर उन्हें जो खुशी महसूस हुई, वह पूरी तरह से उस तक पहुँच गई। ये वह विरासत है जो पूर्व छाया सम्राट ने मुझे दी थी। ये सभी जीव अपने नए मालिक के प्रति अपनी वफादारी की कसम खा रहे थे। जिस तरह उनके दिल तेज़ी से धड़क रहे थे, उसी तरह वीर का सीना भी अब शक्तिशाली भावनाओं से भर गया था। ये सही है। सेना के सामने की ओर अपनी दृष्टि डालने से पहले उसने पीछे की ओर ड्रैगन्स पर एक संक्षिप्त नज़र डाली। ग्रैंड मार्शल बेलियन, इस व्यक्ति में निश्चित रूप से गरिमा और शक्ति थी, जो उसके पद के लिए उपयुक्त थी। हालाँकि, उसके कवच के पीछे फटे हुए पंखों का निशान था। दो जोड़ी पंख। वीर को याद आया कि सामान्य चांदी वस्त्रधारी सैनिकों के पास एक जोड़ी पंख होते थे, जबकि शासकों के पास छह पंख होते थे, और इस तथ्य से वह मोटे तौर पर बेलियन की क्षमता के स्तर का अनुमान लगा सकता था। वीर ने अपनी संवेदी अनुभूति पर ध्यान केंद्रित किया और उसकी आँखों के भीतर की रोशनी चमक उठी। इसके साथ ही, वह जादुई ऊर्जा के उस विशाल भंडार पर नज़र डाल सकता था जिसे ग्रैंड मार्शल ने अपने स्वामी की उपस्थिति के कारण छुपाने का फैसला किया था। आशा के अनुसार, क्योंकि उसके पास इतनी शक्ति थी, वह वास्तव में एक छाया सेना का नेतृत्व करने के लिए योग्य था जिसमें ड्रैगन भी शामिल थे। वीर ने अपना सिर उठाया। छाया सेना, युद्ध में जाने की इच्छा रखने वाले राजा को अंततः अपने सैनिक वापस मिल गए। बाथम बाथम बाथम। वीर ने अपने सैनिकों पर एक लंबी, कड़ी नज़र डाली, क्योंकि उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। बात यह थी कि उसके सामने घुटने टेकने वाले सिर्फ़ शैडो आर्मी नहीं थे, है न? यदि ये लोग पूर्व छाया सम्राट ओसबोर्न के सैनिक थे तो वीर के पास भी अपने वफादार सैनिक थे। बाहर आओ, वीर के इशारे पर उसके पीछे से और भी छाया सैनिक प्रकट हुए। अब तक उनकी संख्या बढ़कर 2000 के करीब हो चुकी थी। बेरू, एग्रिट, ग्रीड, नंबर छः, फेंग्स, आयरन, जिमा, टैंक आदि सभी ने वीर के पीछे की जगह को भर दिया। और फिर, चूत, वे भी घुटनों के बल बैठ गए और सिर झुका लिया, ठीक वैसे ही जैसे छाया सैनिक विशाल द्वार से बाहर आए थे। हर एक छाया सैनिक ने उसे दोनों तरफ़ से घेरकर चुपचाप अपनी वफादारी की कसम खाई। वीर ने अपना सिर हिलाया। अंततः अलग हो चुकी छाया सेना पूरी हो गई। दुश्मनों और उनकी सेनाओं के खिलाफ खड़े होने में सक्षम एक शक्तिशाली सेना तैयार हो चुकी थी। अभी सब कुछ बहुत ही सुचारू रूप से चल रहा था। हालाँकि, वीर को महसूस हो रहा था कि कुछ लोग उसकी ओर उड़ रहे हैं, उसकी गर्दन पर बहुत दर्दनाक तरीके से वार कर रहे हैं और उसे बस अपने पीछे देखने की ज़रूरत है। यहीं पर उन्होंने देखा कि हज़ारों हंटर्स खड़े होकर उन्हें घूर रहे थे, साथ ही सैकड़ों पत्रकार भी अपनी जान जोखिम में डालकर उस ऐतिहासिक युद्ध को रिकॉर्ड कर रहे थे जो यहाँ होने वाला था।
जाहिर है, उन सभी के चेहरे पर एक ही तरह का भाव था जो चिल्ला रहा था, आखिर यहाँ क्या हो रहा है? ठीक है, तो अब उनके जमे जमे हुए भावों के जवाब में वीर ने एक अजीब सी मुस्कान बनाई। मैं इसे कैसे समझाऊं? जाहिर है, पूरी दुनिया में हंगामा मच गया था। खैर, अति विशाल द्वार से निकलने वाले प्रत्येक राक्षस ने हंटर वीर के सामने घुटने टेकने शुरू कर दिए और इस चौंकाने वाले दृश्य का पूरे विश्व में सीधा प्रसारण किया गया, इसलिए वहां मची अफरा तफरी स्वाभाविक थी। दर्शक गेट खुलते समय चिंता और भय के साथ देख रहे थे, इसलिए उनके लिए खुद को उस मानसिक आघात के गड्ढे से बाहर निकालना काफी कठिन था, जैसे किसी ने उनके सिर के पीछे अप्रत्याशित रूप से तमाचा मार दिया हो। इस मामले को लेकर लगभग हर ऑनलाइन समुदाय में गर्मागर्म उन्माद फैल गया। क्या बकवास है! अभी अभी वो काले राक्षस, आखिर क्या हुआ? क्या कोई इस बकवास को समझा सकता है? मुझे मत बताओ, वे सभी राक्षस मिस्टर वीर के बुलावे हैं। बकवास, मैंने कहीं से सुना है कि उस द्वार से एक लाख से भी अधिक राक्षस निकले थे। क्या बकवास है! गेट से समन कैसे निकल सकता है? आपको ऐसी बातें बोलनी शुरू कर देनी चाहिए जो समझ में आती हों। ओह, तो फिर आप हम अज्ञानी लोगों को क्यों नहीं ज्ञान देते? सबसे पहले, वे सभी हंटर वीर के समन की तरह ही दिखते हैं, है न? लेकिन फिर भी, गेट से समन कैसे निकल सकता है? कई लोगों ने अविश्वास व्यक्त किया, लेकिन कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने इस घटना को अलग नजरिए से देखा। फिर भी, क्या ये राहत की बात नहीं है कि वे राक्षस हमारे दुश्मन नहीं थे? सच में जे, अगर वे होते तो हम सब अब तक मर चुके होते। मैंने एक इंटरव्यू देखा और उसमें कहा गया कि भीड़ में तीन ड्रैगन भी थे। तीन dragon L O L O L O L बहुत ही पागल। L O L O L. Kamish बाहर आता है, उन्हें देखता है, वह कहता है नहीं, और चला जाता है। आर ओ एफ एल। आप किस बारे में बात कर रहे हैं? कामिश की मृत्यु लगभग नौ साल पहले हो चुकी है, तो वह चीज़ कैसे बाहर आ सकती है और फिर चली जा सकती है? मेरे ऊपर टिप्पणी करने वाला वूश। डिनर पार्टियों में आप अवश्य ही आनंदित होंगे। अरे, ये बकवास मुझे पागल कर रही है। सच में यार, मैं चाहता हूं कि हंटर वीर साफ साफ सामने आए और हमें बताए कि क्या हुआ। इस बीच टीवी स्टेशनों ने उसी समय के चौंकाने वाले दृश्यों को बार बार प्रसारित करना जारी रखा तथा उनका विश्लेषण कर उपयुक्त अनुमान लगाने का भरसक प्रयास किया। दुर्भाग्यवश इस ग्रह पर ऐसे कोई विशेषज्ञ नहीं थे जो इस घटना को स्पष्ट रूप से समझा पाते कि बुलाए गए प्राणी, न कि राक्षस, एक ही व्यक्ति के थे और उनमें ड्रैगन भी शामिल थे जो एक अभूतपूर्व आकार वाले द्वार से बाहर आ रहे थे। हूँ हो, ये पता लगाने के लिए कि ऐसा कुछ कैसे हो सकता है, यहाँ तक कि मैं भी। हम उनमें से हर कोई हैरान था और केवल अपना सिर हिला सकता था। वे एक लाख से ज्यादा बुलाए गए प्राणियों के रिकॉर्ड किए गए फुटेज को देखकर आश्चर्यचकित हो गए, जो बार बार वीर के सामने घुटने टेक रहे थे। कोई भी बता सकता था कि यह उन प्राणियों का दृश्य था जो अपने स्वामी को पहचान रहे थे। दुनिया के कुछ हिस्सों में तो सिर्फ उस यादगार दृश्य की वजह से वीर को दानव राजा के उपनाम से पुकारने का विचार भी उठाया गया।
वास्तव में, वीर दानव राजा की उपाधि के अनुरूप मर्दाना आभा उत्सर्जित कर रहा था, क्योंकि वह उन सभी काले सैनिकों से घिरा हुआ था। जल्द ही, विशेषज्ञों ने सामूहिक रूप से इस घटना को परिभाषित किया। एक चमत्कार, यद्यपि यह घटना चौंकाने वाली और अप्रत्याशित तरीके से घटित हुई, फिर भी इसमें कोई संदेह नहीं है कि इसका अंतिम परिणाम हम सभी के लिए सौभाग्यशाली होगा। आप कहते हैं कि यह सौभाग्य की बात है। क्या आप देख सकते हैं कि इस समय स्क्रीन पर कितने राक्षस, नहीं, कितने समन हैं? विशेषज्ञ ने स्क्रीन पर दिख रही शैडो आर्मी की ओर इशारा किया। उनके सामने खड़े वीर के अलावा लगभग अनंत संख्या में सैनिक सिर झुकाए खड़े दिखाई दे रहे थे। मेजबान ने इस बारे में ज़्यादा गहराई से नहीं सोचा और उसने अपनी आंखों से गिनती शुरू कर दी। इससे पहले कि प्रदर्शित की गई उस अत्यधिक संख्या को देखकर सूखी लार स्वतः ही उसके गले से नीचे उतर जाती। किसी को ये बताने की ज़रूरत ही नहीं थी कि इस सेना में तीन ड्रैगन भी शामिल थे। कुल संख्या इतनी भयावह थी। अगर हमारे शिकारी उन चीज़ों से लड़ते तो यह मुद्दा नहीं रह जाता कि हम जीतेंगे या हारेंगे। नहीं, बाकी मानवता उन घंटों की गिनती कर रही होती जब तक कि वे जीव ग्रह के दूसरी तरफ नहीं पहुंच जाते और हमें पूरी तरह से खत्म नहीं कर देते। एमसी ने अपने आप ही सिर हिला दिया। सौभाग्य से वे हंटर वीर द्वारा बुलाए गए प्राणी हैं और ऐसा लगता है कि वह उन्हें अच्छी तरह से नियंत्रित कर सकता है। हालांकि अफसोस की बात है कि यह बात अभी तक एक अनुमान ही बनी हुई है। केवल हंटर वीर ही सच्चाई जानता है। यहीं पर विशेषज्ञ ने अपनी व्याख्या समाप्त की। बहुत बढ़िया समय पर स्क्रीन पर अब उस घटना का आखिरी दृश्य दिखाया गया जिसने सभी को इस तरह से आश्चर्यचकित कर दिया। यहीं इसी क्षण वीर अन्य शिकारियों पर एक व्यापक नजर डाल रहा था, इससे पहले कि वह सचमुच अपनी ही छाया में फिसल जाता और बिना किसी निशान के गायब हो जाता। इस तरह वह सबकी नजरों से ओझल हो गया। मेजबान ने असहायता से अपना सिर हिलाया, फिर अपना चश्मा ठीक किया और आगे बढ़ गया। इस अराजकता का नायक हंटर वीर वह इस समय कहाँ हो सकता है? कोरियाई शिकारी संघ को टेलीफोन पर पूछताछ का तांता लगा हुआ था जो पूरी दुनिया से आ रही थी। अब तक उनका एक ही जवाब था, हमें भी नहीं पता। हालांकि यह उस कार्यक्रम के लिए पहले से ही जल रही दिलचस्पी की आग में घी डालने जैसा था जिस पर पूरी दुनिया की निगाहें लगी हुई थीं। एमसी ने उत्साहित चेहरे के साथ सीधे कैमरे की ओर देखा और घर बैठे दर्शकों को संबोधित किया। हम केवल यही प्रार्थना कर सकते हैं कि वह यथाशीघ्र वापस आएं और उन सभी प्रश्नों का समाधान करें जो हमारे दिमाग में अभी भी कौंध रहे हैं। वीर ने कुछ समय के लिए बहुत से लोगों की जिज्ञासा को दरकिनार कर दिया और जापान के पेड़ों के समुद्र की ओर चल पड़ा। परित्यक्त भूमि का ये विशाल विस्तार पूरी छाया सेना की गतिविधियों का निरीक्षण करने के लिए एकदम सही जगह थी। वीर काफी दूरी पर खड़ा था, जबकि 130 000 से अधिक की सेना दो भागों में बंटी हुई थी और एक विशाल मैदान के दोनों ओर खड़ी थी। शुरू करना, उसने मन ही मन आदेश जारी किया, जिससे सेनाओं की दोनों टुकड़ियां शक्तिशाली रूप से एक दूसरे की ओर बढ़ने लगीं। दु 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 जमीन पर उनके पैरों की तेज आवाज से धरती हिलती हुई लग रही थी। भागते हुए सैनिकों की दो टुकड़ियों के बीच की दूरी एक पल में कम हो गई और इससे ठीक पहले कि वे आमने सामने टकराने वाले थे। वीर ने भीड़ में पीछे छूट गई टुकड़ियों को दूसरे स्तंभ के ठीक पीछे भेज दिया और उन्हें इस नकली युद्ध में विरोधियों को घेरने को कहा। बस इतना ही था। जिस स्थान पर सैनिकों की कमी थी वहां उसने अतिरिक्त सैनिक भेजे।
जब कुछ सैनिक अलग थलग पड़ गए तो उसने उन्हें वापस बुला लिया और उन्हें उचित स्थान पर वापस ले आया। उसके कार्यों की सहजता समुद्र में बहने वाली नदी की तरह थी। अब तक लड़े गए युद्धों के अनुभवों के आधार पर सैनिकों की तैनाती और संचालन इस लाख शक्तिशाली विशाल सेना पर भी लागू होता था। बस काफ़ी है, वीर ने धीमी आवाज़ में बात की, लेकिन छाया सैनिकों के लिए उसकी इच्छा सुनने के लिए यह पर्याप्त था। वे सभी एक पल में रुक गए। चाक, उनकी हरकतें एकदम तालमेल में थीं। इस नकली लड़ाई को रोकने के बाद वीर ने अपनी तरफ देखा। तो आप क्या सोचते हैं? ग्रैंड मार्शल बेलियन ने आश्चर्यचकित प्रशंसा भरे स्वर में कहा, मैंने इस तरह से सेना को जुटाने के बारे में कभी नहीं सोचा था। मैं केवल विस्मय और सदमे की भावनाओं को व्यक्त कर सकता हूँ, मेरे स्वामी। ऐसा प्रतीत होता है कि बेलियन के लिए इस तरीके से लड़ाकों को नियंत्रित करना एक नई अवधारणा थी, जिस पर विचार करना आवश्यक था, भले ही वह पूर्व छाया सम्राट के साथ अनगिनत युद्ध क्षेत्रों में घूम चुका था। विशेषकर छाया सैनिकों को स्वतंत्र रूप से बुलाने और वापस बुलाने के पहलू का उपयोग करने वाला भाग उस भाग ने उन्हें काफी सुखद आश्चर्य के साथ छोड़ दिया। इग्रिट शुरू से ही वीर के साथ था और शायद वह अपने स्वामी की लड़ाई से सबसे अधिक परिचित था, इसलिए उसने गर्व से अपनी छाती को थोड़ा और चौड़ा कर लिया। वीर ने काले शूरवीर और उसकी बढ़ती नाक को कुछ देर तक देखते हुए हल्के से मुस्कुराया। हालांकि जब अचानक उसकी जेब में डिवाइस ने शोर मचाना शुरू किया तो उसे रुककर अपना फोन उठाना पड़ा। वो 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 वीर, यह मैं हूँ, रूही। क्या चल रहा है? रूही के अनुसार वीर के बिना कुछ कहे गायब हो जाने के बाद न केवल एसोसिएशन बल्कि आह जिन गिल्ड को भी कॉलों की बाढ़ आ गई, जिसके कारण फोन लाइनें अस्थायी रूप से ठप हो गईं। मेरी गलती, क्या आप थोड़ी देर और रुक सकते हैं जब तक कि मैं पहले अपने विचारों को ठीक से व्यवस्थित नहीं कर लेता? इसकी चिंता मत करो वीर। क्या हमने इस गिल्ड की स्थापना इसलिए नहीं की थी ताकि तुम इन चीज़ों से परेशान हुए बिना छापे मारने पर ध्यान केंद्रित कर सको? फोन से रूही की मुस्कुराती हुई आवाज़ सुनकर वीर के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। आह, वैसे क्या तुमने अपने परिवार को फ़ोन किया है वीर? हाँ, मैंने उनसे कहा कि मैं अपना सिर थोड़ा ठंडा करने के बाद घर आ जाऊंगा। ठीक है, उस स्थिति में उन्हें आपके बारे में कम चिंता करनी चाहिए। ये राहत की बात है वीर। वीर ने कॉल समाप्त करने के बाद फ़ोन जेब में रख लिया, लेकिन ऐसा करते समय उसके मुंह से एक भारी लंबी आह धीरे धीरे निकली। वह जानता था कि उसे इस तरह से इससे बचना नहीं चाहिए। हालांकि गेट्स और उसके छाया सैनिकों को समझाने के लिए स्वाभाविक रूप से उसे संप्रभु और शासकों के मामलों के बारे में भी बोलना पड़ा। जल्द ही बचे हुए आठ दरवाजों से संप्रभुओं के सैनिक बाहर निकल आएंगे। वह दूसरों को कैसे बता सकता था कि पूरी दुनिया एक भयंकर खूनी युद्ध के मैदान में बदल जाएगी। खुद को सोचने के लिए कुछ समय देने के लिए उसे बस वहां से दूर जाना पड़ा। उसने सोचा कि यह सबसे अच्छा है, बस थोड़ा सा और लंबा। वह चाहते थे कि मानवता थोड़े समय के लिए भी शांति का आनंद ले सके। मुझे यकीन है कि मैं इसे कुछ और दिनों के लिए टाल सकता।
हूँ, वीर खुद से यही कहता रहा। इस बीच बेरू चुपके से उसके करीब आ गया और गंभीर स्वर में बोला। हालांकि वह पिछले कुछ समय से किसी कारण से शांत रहने लगा था। ओह मेरे राजा, मम। वीर ने मुड़कर देखा तो बेरू जमीन पर घुटनों के बल बैठा था, उसका सिर जमीन की ओर झुका हुआ था और उसने अपना मुंह खोला हुआ था। मैं आपसे विनती करता हूं कि मुझे ग्रैंड मार्शल के पद के लिए प्रतिस्पर्धा करने का अवसर प्रदान करें। ग्रैंड मार्शल की स्थिति के बारे में आप क्या कह रहे हैं? लेकिन क्या उनके पास पहले से ही एक ग्रैंड मार्शल नहीं था? वीर को ये बात समझ में नहीं आई, लेकिन अचानक उसे सिस्टम की उपलब्ध उच्चतम श्रेणी के शैडो सोल्जर्स की जानकारी याद आ गई। ऐसी स्थिति में क्या वह हो सकता है? सचमुच, बेरू ने अपना सिर उठाया। सेना के मार्शल के रूप में मैं ग्रैंड मार्शल बेलियन को चुनौती देना चाहूंगा। एपिसोड 28। जब सिस्टम अभी भी अस्तित्व में था तो उसने बेरू की बात के बारे में कुछ उल्लेख किया था। सेना के जनरल के पद पर केवल एक ही व्यक्ति हो सकता था। तो जो सैनिक हाल ही में मार्शल ग्रेड तक पहुंचे हैं, उन्हें अपने से पहले वाले के साथ पदानुक्रम स्थापित करना होगा। क्या सिस्टम ने ऐसा कुछ नहीं कहा था? यदि वह यह मान ले कि सेना का जनरल ग्रैंड मार्शल था, तो वास्तव में हाल ही में पदोन्नत मार्शल के रूप में बेरू के पास बेलियन को चुनौती देने की योग्यता थी। ऐसा प्रतीत होता है कि शायद एक बड़े समुदाय में रहने वाले चींटी प्रकार के राक्षस के अनुरूप बेरू मार्शलों के बीच उचित पदानुक्रम स्थापित करना चाहता था। मार्शल भिड़ रहे हैं, है ना? बस सुनिश्चित करने के लिए वीर ने अपनी नज़र दूसरे मार्शल इग्रिट पर घुमाई, लेकिन ब्लैक नाइट ने विनम्रता से प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। ऐसा लग रहा था कि वह मार्शलों के बीच पदानुक्रम स्थापित करने में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं रखता था। इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि जैसे ही काला शूरवीर चुपचाप एक कदम पीछे हटा, तो वीर का ध्यान आकर्षित करने वाला दूसरा व्यक्ति उसके बगल में खड़ा बेलियन था। 130 000 सैनिकों वाली सेना का वर्तमान नेता बेलियन था। पदानुक्रम के मामले में केवल वीर ही उससे ऊपर था, क्योंकि वह सेना का स्वामी था। अपने स्वामी की नज़रों से नज़रें मिलाने के बाद बेलियन ने अपना सिर थोड़ा झुका लिया। चूंकि वह अपने मालिक की मौजूदगी में था, इसलिए उसने अपना आसन जितना संभव हो उतना नीचे कर लिया था, लेकिन फिर भी वह थॉमस आंद्रे से एक सिर ऊंचा था। इस विशालकाय ने शांति से अपने मालिक की प्रश्नवाचक आंखों का जवाब दिया। मैं आपकी इच्छा का पालन करूंगा, उन्होंने कहा, उनकी इच्छा का पालन करें। बेलियन के उत्तर पर वीर के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ गई। बेशक उनकी आवाज़ बहुत विनम्र थी। हालांकि ये समझना मुश्किल नहीं था कि वह चुनौती देने वाले का डटकर सामना करेंगे, बशर्ते उनके मालिक उन्हें अनुमति दें। वीर ने चुपके से पीछे देखा और वहां खड़े बेरू ने पहले ही अपने पंजे फैला दिए थे, जबकि वह खुद भी लड़ाई के जोश में जल रहा था। उसने भी संदेश पढ़ लिया होगा कि हक। जबकि बेलियन अपनी जादुई ऊर्जा को यथासंभव छिपाने की पूरी कोशिश कर रहा था, बेरू इसके विपरीत था और उसने अपनी भयानक जादुई ऊर्जा उत्सर्जन को रोक नहीं पाया। हम, वीर ने अपना मन बनाने से पहले एक दो क्षण सोचा। ठीक है, वह बेरू के बारे में लगभग सब कुछ जानता था, लेकिन बेलियन एक अलग कहानी थी। उसकी युद्ध कौशल की सीमा को जानना भविष्य में सेना को सही ढंग से तैनात करने में एक अमूल्य डेटा साबित होगा।
ये भी स्पष्ट था कि वीर का दिल चुनौती को स्वीकार करने के लिए तैयार था। हालाँकि, मुकाबला कब खत्म करना है, इसका निर्णय मैं ही करूँगा। अपने मालिक की अनुमति पाकर बेरू का चेहरा अब खुशी से भर गया था। वह लगभग आँसू बहाने लगा और रोते हुए उसकी आँखें चमकने लगीं। मैं आपकी गूढ़ता से अभिभूत और गहराई से सम्मानित महसूस कर रहा हूँ। इसे रोक, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, मेरे राजा। एक तरफ़ बेरू अपने मौके का जश्न मना रहा है, दूसरी तरफ़ बेलियन शांति से आगामी चुनौती के लिए तैयार हो रहा है। ऐसा लग रहा था जैसे ये दोनों किसी स्पोर्ट्स मूवी में मौजूदा चैंपियन के खिलाफ लड़ने वाले साहसी चैलेंजर हों। लेकिन इससे पहले कि ये दोनों असल में एक दूसरे से भिड़ें, वीर को पहले कुछ पुष्टि करनी थी। उसने एक कामिश क्रोध को बुलाया और उसकी नोक पर काली आभा भर दी। फिर उसने उसे हल्के से जंगल की ओर घुमाया। क्वा जा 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 जा। शॉर्ट स्वॉर्ड से निकली काली चीख ने जंगल के एक हिस्से को तहस नहस कर दिया। हालाँकि नुकसान उतना गंभीर नहीं था जितना उसने सोचा था। वीर ने सिर हिलाया और हथियार को दूर रख दिया। इतना कुछ ऐसा लग रहा था कि उसे दो मार्शलों की लड़ाई के दौरान आसपास के इलाकों के बेवजह नष्ट होने की चिंता करने की जरूरत नहीं थी। संघनित मन द्वारा जमीन को पर्याप्त रूप से कठोर बना दिया गया था और यह निस्संदेह आगामी युद्ध में बच जाएगा। वीर ने सिर उठाने से पहले धरती को कुछ हद तक अकेलेपन से देखा। जब उसने अपने दोनों मार्शलों को देखा तो उसकी आँखें पहले से ही उत्सुकता से भर गई थीं। तो ठीक है, अपने स्वामी के आदेश की प्रतीक्षा कर रहे ग्रैंड मार्शल और नए मार्शल दोनों ने एक साथ अपना सिर हिलाया। हम तैयार हैं, महाराज, हमें अपना आदेश दीजिए, हे मेरे राजा। वीर ने हँसते हुए उन दोनों को संबोधित किया। अपनी स्थिति पर जाओ। इस बीच कोरियाई शिकारी संघ में वापस। एसोसिएशन के आपातकालीन प्रतिक्रिया सम्मेलन हॉल के अंदर हो रही गतिविधियाँ पहले की तुलना में बहुत अधिक हलचल भरी थीं, भले ही तथाकथित आपातकालीन स्थिति कल समाप्त हो गई थी। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया अभी भी हमें परेशान कर रहा है और हमसे आधिकारिक बयान जारी करने की मांग कर रहा है, सर। अमेरिकन हंटर ब्यूरो हमसे मिस्टर वीर के वर्तमान ठिकाने की जानकारी जारी करने का अनुरोध कर रहा है। Seoul metropolitan fire and disasters हमसे पूछ रहे हैं कि क्या निकाले गए नागरिकों को वापस लाना ठीक होगा। हंटर चैनल का प्रसिद्ध the Jimmy show mister Veer का साक्षात्कार करना चाहता है। जिमी या जो भी हो, वह मेरी गांड चूम सकता है। अगर वह ऐसा करने में सक्षम है तो उससे कहो कि वह उस आदमी को ढूंढे और वहां अपनी किस्मत आजमाए। एसोसिएशन को आने वाले कॉल की संख्या अविश्वसनीय रूप से अधिक थी। यह एक छोटा सा चमत्कार ही था कि उनकी फ़ोन लाइनें अभी तक खराब नहीं हुई थीं। जहां तक एसोसिएशन के अध्यक्ष वू जिनचियोल का प्रश्न है, हालाँकि उन्होंने एक के बाद एक आदेश जारी किए, लेकिन वे अपनी मेज पर रखे सरकारी जाँच दस्तावेजों के ढेर को देखते हुए बार बार कराहें निकालना भी नहीं भूले। फू वू, इस समय उसे जो करना था वह माउंट ताई जितना ऊंचा था। नहीं, रुको, अगर यह उस पौराणिक पर्वत जितना ही ऊंचा होता तो वास्तव में बेहतर होता।
बात यह थी कि माउंट ताई ने वास्तव में एक लंबी पर्वत श्रृंखला का निर्माण किया था और एक पर्वत को पार करने के बाद उसे दूसरे पर्वत का सामना करना पड़ता और उसके बाद एक और और फिर एक और पर्वत उसका इंतजार कर रहा था। उसका काम इतना बढ़ गया था कि अब उसे उसका अंत नजर नहीं आ रहा था। यह इतना गंभीर था कि उसे भी इस पागलपन से चक्कर आ रहा था, जबकि उसे शिकारी का दर्जा प्राप्त था। लेकिन तभी वुजिन चेओल इस तंद्रा से छुटकारा पाने के लिए अपना सिर हिलाने में व्यस्त था, जब तक कि उसने अपने अधीनस्थ द्वारा कही गई ऐसी बात नहीं सुन ली, जिसे किसी भी परिस्थिति में अनदेखा नहीं किया जा सकता था। आखिर हंटर वीर का सम्मान वहां से क्यों आना पड़ा? इस कर्मचारी की बातों में कुछ हद तक असंतोष झलक रहा था। वुजिन चेओल की तंद्रा एक पल में दूर हो गई। उसने तुरंत इस कर्मचारी को अपने सामने सावधान की मुद्रा में खड़ा कर दिया। उस स्थिति में क्या आप, श्रीमान सियोंगवोन, सोचते हैं कि अगर कल उस अति विशाल द्वार से राक्षस निकल आते तो बेहतर होता? क्या आप यही कह रहे हैं? माफ करें, सर। अरे, नहीं, ऐसा नहीं है। अधीनस्थ अपनी घबराहट को छिपा नहीं सका। वुजिन चेओल ने अपनी तीखी डांट को बिना परवाह किए उड़ा दिया। यदि अब तक आपको जो फोन कॉल आ रहे थे, उनमें टीवी स्टेशनों से साक्षात्कार के लिए नहीं, बल्कि मृतक हंटर्स के रिश्तेदारों से अपने प्रियजनों की खबर मांगने के लिए कॉल आ रहे थे, तो क्या आपको सचमुच लगता है कि आप केवल इस विचार के साथ काम करना जारी रख सकते हैं कि चीज़ें आपके लिए बहुत व्यस्त हो गई हैं? अधीनस्थ कर्मचारी वू जिनचियोल की नज़र का सामना भी नहीं कर सका। भले ही आप नामात्र के लिए हंटर्स एसोसिएशन के कर्मचारी हों, लेकिन जब तक आपने फील्ड में काम नहीं किया है, आप इसे कभी भी सही मायने में नहीं समझ पाएंगे। वे कभी नहीं समझ पाएंगे कि आपातकालीन स्थितियों में हंटर्स को क्या क्या सहना पड़ता है। वे कभी नहीं समझ पाएंगे कि किस तरह की चीज़ें सामने आईं और उन्हें कालकोठरी में दफना दिया गया, अंधेरे में जहां कोई उन्हें देख नहीं सकता था। सुपर मैसिव गेट पर छापे के दौरान घटित हो सकने वाले सभी संभावित परिदृश्यों पर विचार करते हुए, कल जो हुआ, वह निश्चित रूप से सबसे अच्छा परिणाम था जिसकी कोई भी आशा कर सकता था। एक लाख से ज्यादा राक्षस बाहर निकले, लेकिन कोई भी घायल नहीं हुआ। कुछ भी नष्ट नहीं हुआ। इतना ही नहीं, वे सभी राक्षस हंटर वीर की लड़ाकू सेना में समाहित हो गए। भला इसकी कल्पना कौन कर सकता था? वास्तव में कोई भी व्यक्ति ऐसे परिणाम की कल्पना भी नहीं कर सकता था जो उसकी अपेक्षाओं से कहीं अधिक हो। इस तरह वुजिन चियोल को चेहरे पर मुस्कान के साथ काम के इन पहाड़ों को सहना पड़ा, जिन्हें पूरा करने के लिए शायद उन्हें कई रातें जागकर गुजारनी पड़ी। लेकिन सोचिए, हंटर्स एसोसिएशन का एक कर्मचारी कल की घटनाओं के बारे में शिकायत करने में व्यस्त था, सिर्फ इसलिए कि उसका शरीर थोड़ा थक गया था। वह इतनी निरर्थक बात कहने का साहस कैसे कर सकता है? यदि हंटर वीर पास में मौजूद होता तो वूजिन चेओल युवा हंटर को गुस्सा आने का मौका मिलने से पहले ही इस कर्मचारी को कुछ समझा देता। वूजिन चियोल को इस बात की गहरी समझ थी कि वीर किस दौर से गुजर रहा था। एसोसिएशन के अध्यक्ष ने अपने कर्मचारियों को कुछ देर के लिए रोका और उन पर नजर डालते हुए ऊंची आवाज में बोलना शुरू कर दिया। मैं अच्छी तरह जानता हूं कि मिस्टर वीर के अचानक गायब हो जाने से आप सभी कितने परेशान हैं। हालांकि इसके पीछे कोई अच्छा कारण अवश्य रहा होगा कि हंटर वीर को इस तरह से गायब होना पड़ा, जबकि वह एक ऐसे व्यक्ति थे जिनमें जिम्मेदारी की भावना प्रबल थी। एक तरह से कल की घटना से सबसे अधिक भ्रमित व्यक्ति संभवतः सेओंग हुनर निम ही हो सकता है। क्या किसी ने यह नहीं कहा था कि बड़ी शक्ति के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है?
वुजिन चेओल ने बहुत समय पहले एक फ़िल्म देखी थी, जिसकी कुछ पंक्तियाँ उसके दिमाग में बार बार घूम रही थीं। हालाँकि, उस पंक्ति ने उसे हंटर वीर के कंधों पर अब पड़ने वाले भारी बोझ की कल्पना करने में मदद की। मैं कुछ समय से मिस्टर वीर के आसपास रहा हूँ, लेकिन कल पहली बार उसे इतना तनावग्रस्त देखा। दरअसल, वीर को ये पता नहीं था कि आगे क्या होने वाला है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन उसकी जगह कोई भी होता तो जल्दी से वहाँ से निकल जाने के बारे में सोचता, जबकि गेट वाला बचाव करते हुए मरने के लिए तैयार था, लेकिन अचानक से उसने खुद ही अपने बुलावे उगलने शुरू कर दिए। और तो और, उन्होंने अचानक से अपनी वफादारी की कसम खानी शुरू कर दी। कौन इतना मूर्ख हो सकता है कि उस पर दोष की उंगलियाँ उठाए? अभी, एसोसिएशन का काम तब तक भार बांटना था जब तक हंटर वीर अपनी उलझन दूर करके वापस आकर वर्तमान स्थिति की व्याख्या नहीं कर लेते। समय और परिस्थितियों की परवाह किए बिना एसोसिएशन को शिकारियों के लिए एक मज़बूत, भरोसेमंद ढाल की भूमिका निभानी थी। अगर हम हंटर एसोसिएशन के लोग भी यह नहीं समझ सकते कि मिस्टर वीर किस स्थिति से गुजर रही है तो और कौन समझेगा? अपने अध्यक्ष का जोशीला भाषण सुनकर कर्मचारी अपनी थकान भूल गए, उनकी आँखों की कोरों में नमी आ गई। जहाँ तक उस कर्मचारी का प्रश्न है जो गेट से बुलाए गए प्राणियों के बाहर आने पर छोटे बच्चे की तरह शिकायत कर रहा था, उसने अपना सिर वू जिन चियोल की ओर झुकाया और माफ़ी मांगी, जबकि उसकी नाक काफ़ी लाल हो गई थी। मुझे खेद है, सर, मैं विचारहीन हो गया था। मुझे सचमुच खेद है। वुजिन चियोल ने बिना कुछ कहे उस आदमी के कंधे पर थपथपाया और उसे वापस अपने पद पर लौटने को कहा और फिर बैठ गए। फू वो, वह केवल थोड़ी देर तक चिल्लाया, फिर भी उसकी मेज पर पहले की तुलना में कम से कम दोगुने दस्तावेज़ जमा हो गए थे। उसने कागजों के ढेर से अपनी नज़र हटा ली, उसका मन अभी भी वीर के बारे में चिंतित था जो निस्संदेह अब भी तमाम तरह की दुविधाओं में फंसा होगा। मुझे आश्चर्य है, मिस्टर वीर अब क्या कर रहा है? उज्ज्वल चेहरे के साथ वीर दोनों मार्शलों से काफ़ी दूर चला गया। इग्रिट उसके पास आकर खड़ा हो गया। अन्य छाया सैनिक भी एक विशाल घेरे में फैल गए और दोनों मार्शलों के लिए बिना रोक टोक के घूमने के लिए पर्याप्त जगह बना दी। अपने प्रतिद्वंद्वी के उस घेरे के विपरीत छोर पर खड़े होकर बेरू ने अपने पंजे इतने फैलाए कि वे और नहीं फैल सके और ज़ोर से चीखा कि हक। इस बीच बेलियन ने बिना कुछ कहे अपनी कमर पर रखी तलवार निकाल ली। अब तक तो वह इग्रिट जैसा ही तलवारबाज लग रहा था, लेकिन फिर हम वीर की नज़र अब बेलियन की तलवार पर टिकी थी। ब्लेड का आकार बहुत ही अनोखा लग रहा था। रुको, क्या मैं इसे ब्लेड भी कह सकता हूँ? वास्तव में ब्लेड एक सेंटीपीड के शरीर जैसा दिखता था, क्योंकि ये दर्जनों जुड़े हुए खंडों से बना था। मानो उनकी तैयारी पूरी हो गई हो, दोनों ने एक साथ वीर की ओर देखा। शुरू करना। जैसे ही संकेत मिला, बेरू तुरंत आगे बढ़ गया। कि हक। उसने तेज गति से दूरी कम कर ली और अपने पंजों को शक्तिशाली ढंग से घुमाया। बेलियन ने उसे रोक दिया और हमले को अपने पास से निकल जाने दिया, और फिर जब बेरू की गति उसे और दूर ले गई तो वर्तमान ग्रैंड मार्शल ने घूमकर दूर खड़े चींटी सैनिक का सामना किया। ये तब की बात है। विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह। वीर की आँखें चौड़ी हो गईं। बेलियन ने अपनी तलवार से इशारा किया और तलवार अचानक एक लंबे सांप की तरह बेरू की ओर उड़ने के लिए फैल गई।
शुशु शुशु शुशु। बेरू ने तुरंत घूमकर ब्लेड को दूर फेंक दिया। झनकार, ये सिर्फ शुरुआत थी। बेलियन ने अपनी तलवार को चाबुक की तरह इस्तेमाल किया और अपने लक्ष्य पर अविश्वसनीय हमलों की बौछार कर दी। ब्लेड का लचीला शरीर, जिसमें बहुत अधिक मात्रा में मन था, बेरू के आसपास की जमीन और हवा को पीटने के लिए अपने धारक की इच्छा के अनुसार नाचता और ऐंठता था। धमाका, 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 धमाका। दूसरी ओर बेरू इस समय केवल इतना ही कर सकता था कि वह अपना पूरा ध्यान हमलों से बचाव करने में लगाए। कि हक। बेलियन के हमलों को देखते हुए, जो स्पष्ट रूप से तलवार प्रकार के हथियार द्वारा लगाई गई सीमाओं को पार कर गए थे, वीर ने कल्पना की कि क्या होगा यदि वह उस हमले का सामना कर रहा होता। जब उसने ऐसा किया तो सब कुछ धीमा हो गया। फिर भी इस धीमे समय के भीतर भी बेलियन की तलवार खतरनाक रूप से तेज रही। वीर की अभिव्यक्ति और भी गंभीर हो गई। उसकी आंखें, जो अब ठंडी चमक बिखेर रही थीं, अप्रत्याशित तलवार नृत्य की हर एक थपकी और हर एक झटके को पकड़ रही थीं। ऊपर बाईं ओर, दाईं ओर, फिर ऊपर बाईं ओर, फिर नीचे बाईं ओर और ऊपर दाईं ओर। उसकी कल्पना का वह व्यक्ति सभी आक्रमणों से बच निकला और बेलियन के सामने खड़ा था। और फिर उसने सिपाही को काट डाला। वीर की कल्पना में बेलियन की गर्दन जमीन पर लुढ़क गई। उस बिंदु तक पहुंचने में बस एक पलक झपकने की जरूरत थी। बेलियन को क्षण भर के लिए अपनी गर्दन कट जाने का डरावना एहसास हुआ और जब उसने वीर की दिशा में देखा तो वह चौंक गया। उफ! वह एक दिलचस्प हथियार की खोज के बाद थोड़ा बहक गया। बेलियन की घबराई हुई निगाहों का सामना करते हुए वीर ने माफी मांगते हुए जवाब दिया। लेकिन ये सिर्फ कुछ पल के लिए ही रहा। बेरू ने इस अवसर को नहीं गंवाया और बिजली की तरह बेलियन की ओर झपटने से पहले उसने उस चिढ़ाने वाले कठोर ब्लेड को क्रूरतापूर्वक दूर फेंक दिया। कि हक छुरा भोंकना। दुर्भाग्य से वीर की अपनी उम्मीद के विपरीत अपने प्रतिद्वंद्वी के पेट में हथियार घोंपने वाला व्यक्ति बेलियन था। यह अप्रत्याशित रूप से तेज मोटर रिफ्लेक्स है। इसके अलावा एक डरावनी शक्ति जो हर हमले में सब कुछ नष्ट करने में सक्षम है। ये बेलियन था, वह सैनिक जिसे शैडो आर्मी के ग्रैंड मार्शल के रूप में किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। फिर भी किसी को भी अपनी सतर्कता कभी कम नहीं करनी चाहिए। अपने एक सैनिक के बारे में इस तरह से बात करना थोड़ा अजीब था, लेकिन सच तो ये था कि एक कीट की सबसे बड़ी खूबी उसकी दृढ़ जीवन शक्ति थी। बेरू ने अचानक अपने शरीर का आकार बढ़ाया, जबकि उसके पेट में तलवार लगी हुई थी। उसने अपने प्रतिद्वंद्वी के सिर पर अपनी बड़ी मुट्ठी से वार किया। क्वाबोम! उस प्रहार की शक्ति इतनी अधिक थी कि बेलियन के पतवार का एक हिस्सा टूट गया और हवा में काला धुआं फैल गया। कि हक। लगभग तुरंत ही बेरू ने अपना दूसरा हमला किया। नहीं, उसने कोशिश की। बेरू की कलाई बेलियन की शक्तिशाली पकड़ में आ गई। चींटी सैनिक ने अपनी शारीरिक शक्ति का उपयोग करके उसका हाथ बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन दुर्भाग्य से ग्रैंड मार्शल एक इंच भी नहीं हिला। इस बीच बेलियन ने अपना मुक्त हाथ पीछे की ओर मोड़ा। उस मुड़े हुए हाथ में बहुत अधिक मात्रा में मैना इकट्ठा हो गया।
एक पल के बाद धमाका, बेरू की छाती पर जोरदार मुक्का मारा गया और वह सीधी रेखा में पीछे की ओर उड़ गया। उसी समय उसके उड़ते हुए फिगर से उत्पन्न शॉकवेव ने उसके आसपास के जंगल को भी अपनी चपेट में ले लिया और पेड़ों को उनकी जड़ों सहित जमीन से उखाड़ दिया गया और फिर उन्हें किनारे की ओर फेंक दिया गया। पेड़ों के समुद्र के बीच अचानक एक लंबा और सीधा रास्ता बन गया। की हक, बेरू ने जल्दी से अपने पंख फैलाए ताकि उसका शरीर लगातार दूर न उछले। दुर्भाग्य से जैसे ही वह किसी तरह खुद को संभालने में कामयाब हुआ, बेलियन पहले ही उसके सामने आ चुका था। इसके बाद जमीन की ओर एक शक्तिशाली झटका आया। क्वाबूम, जैसे कोई उल्कापिंड धरती से टकराया हो, जमीन पर एक बड़ा गड्ढा बन गया और बेलियन हल्के से उसके अंदर जा गिरा। इस गड्ढे के बीच में बेरू अपने प्रतिद्वंद्वी को जवाब देने के लिए जल्दी से उठ रहा था। अब आमतौर पर कोई भी पुराना दुश्मन अब तक टुकड़े टुकड़े हो चुका होता, लेकिन वह पहले से ही इन हमलों में से कई का सामना करने में कामयाब रहा था। स्विश, बेलियन ने अपने हाथ के पिछले हिस्से से बेरू के पंजे को दूर फेंका और इस तरह चींटी सैनिक के सिर के ठीक ऊपर से वार किया। धमाका, यहीं से हवाई युद्ध की शुरुआत हुई। धमाका, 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 धमाका। बेरू के हमले केवल बेलियन के संतुलन को थोड़ी देर के लिए बिगाड़ने के स्तर तक ही सीमित थे, लेकिन धमाका, बेलियन के प्रत्येक हमले में घातक शक्ति छिपी थी। क्रैक क्रैक, बेरू के बाह्य कंकाल पर दरारें इस प्रकार बन गई थीं मानो वे किसी भी क्षण टूटकर बिखर जाएंगी। की हक, फिर भी बेरू ने अंत तक पूरी ताकत से विरोध किया, इस लड़ाई में हार मानने का कोई संकेत नहीं दिया। उसने बेलियन के कंधे को दबाने की कोशिश की, लेकिन बाद वाले ने बेरू की गर्दन को पकड़ने से पहले उसे दूर धकेल दिया। क्वाजीक, अब बेरू ने अपने पूरे शरीर को हिलाकर खुद को मुक्त किया, लेकिन बेलियन ने कोई हरकत नहीं की। बाद में उसने बस एक बार फिर से मैना को अपने मुक्त हाथ पर केंद्रित किया ताकि वह आखिरी बार हमला कर सके और इस लड़ाई को समाप्त कर सके। मन की एक भयावह मात्रा, जो एक ही वार में ड्रैगन के सिर को आसानी से चकनाचूर करने के लिए पर्याप्त थी, उसके चारों ओर एकत्रित हो गई और उसकी बांह के चारों ओर के स्थान को विकृत कर दिया। इसके साथ ही इसका अंत हो जाएगा। बेलियन की मुड़ी हुई मुट्ठी जल्द ही बेरू के चेहरे की ओर उड़ गई, लेकिन वीर ने आगे बढ़कर घातक मुट्ठी पकड़ ली, क्योंकि वह आज बेरू का सिर फटते हुए नहीं देखना चाहता था। झपटना, बस काफी है। बेलियन को एहसास हुआ कि यह उसका स्वामी था जिसने अपनी मुट्ठी रोक ली थी और उसने तुरंत अपना हमला वापस ले लिया। मेरी लीग, ग्रैंड मार्शल ने जल्दी से घुटने टेके और अपना सिर झुका लिया। आपने अच्छा किया। वीर ने अपनी आंखों से बेलियन की प्रशंसा की कि उसने कुछ भी नहीं छुपाया और इस तरह से अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया। फिर वह बेरू के पास गया जो जमीन पर गिर गया था। कि वीर ने लड़खड़ाते अस्थिर बेरू को दया भरी निगाहों से देखा और फिर उससे वास्तविक जिज्ञासा से पूछा, अरे बेरू, तुम ग्रैंड मार्शल के पद पर इतने अड़े क्यों हो? कि मैं केवल यही चाहता हूं कि मैं ग्रैंड मार्शल बन जाऊं और हमेशा अपने स्वामी के बगल में खड़ा रहूं। बेरू अपने दुखी मन के कारण आगे कुछ नहीं बोल सका। वीर ने अपना सिर खुजाया और अपना जवाब दिया, ग्रैंड मार्शल मेरे दाहिनी ओर खड़े हो सकते हैं, जबकि आप मेरी बाईं ओर खड़े हो सकते हैं, है ना? विस्मयादिबोधक चिन्ह, विस्मयादिबोधक चिन्ह, विस्मयादिबोधक चिन्ह। तभी बेरू को एहसास हुआ कि वह ग्रैंड मार्शल बने बिना भी अपने स्वामी के बगल में खड़ा हो सकता है और उसकी आंखें खुल गईं।
मैं इससे सम्मानित महसूस कर रहा हूँ। इसे रोक। बेरू और उसकी आंखों में भरे भावुक आंसुओं को पीछे छोड़कर वीर वापस खड़ा हो गया और एक असहाय आह भरी। लेकिन फिर एक और छाया सैनिक चुपचाप उसके पास आया। यह कोई और नहीं बल्कि इग्रिट था, जो बिना कुछ कहे वीर और बेरू के बीच की बातचीत सुन रहा था। हे महाराज, मुझे चुनौती देने का अवसर दिया जाए। जैसे ही इग्रिट ने सावधानीपूर्वक पूछा, वीर ने तुरंत उत्तर दिया जैसे कि वह पहले से ही इसकी उम्मीद कर रहा था। आप मेरे पीछे खड़े हो सकते हैं। विस्मयादिबोधक चिन्ह। अपने स्वामी की गहरी अंतर्दृष्टि के कारण इग्रित अपना शेष वाक्य पूरा नहीं कर सका। क्या ऐसा है? अंत में छाया सम्राट हमारा दुश्मन बन गया है। ड्रैगन सम्राट, जो वर्तमान में एक मानव रूप में था, उन राजाओं से रिपोर्ट प्राप्त कर रहा था जो पहले ही पृथ्वी पर उतर चुके थे। केवल उनकी आवाज़ें इस अनंत अंधकार में धीरे धीरे गूंज रही थीं। मैं समझ गया, ठीक है, मैं उससे व्यक्तिगत रूप से निपटूंगा। आप में से कोई भी आगे न बढ़े। हमें आगे और नुकसान को रोकना होगा। ड्रैगन सम्राट ने स्थिति का पूरी तरह से विश्लेषण किया और सम्राटों से संबंध समाप्त कर दिया। जल्द ही कोई आवाज़ नहीं आई। ये दुनिया, आयामों के बीच का अंतर जहां कुछ भी मौजूद नहीं था, जल्दी ही खाली चुप्पी से भर गया। संप्रभुओं के लिए ये जगह नरक से अलग नहीं थी, क्योंकि यहाँ नष्ट करने के लिए कुछ भी नहीं था। यही कारण था, यही कारण है कि विनाश के अधिपति ने प्रत्येक अस्तित्व को नष्ट करने के एकमात्र उद्देश्य से अंधकार से जन्म लिया था तथा इस स्थान से भागने का भरसक प्रयास किया था। और अंततः वह दिन सचमुच निकट आ गया जब उसे अपनी मेहनत का फल मिलेगा। ड्रैगन सम्राट ने पीछे मुड़कर अपने पीछे के अंधेरे की ओर आदेश जारी किया। मेरे सैनिकों, युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। जब ऐसा हुआ तो अंधेरे में छिपे हुए दर्जनों प्राचीन श्रेणी के ड्रैगन, सैकड़ों ड्रैगन और हजारों ड्रैगन वेट्स ने अपनी आंखों से तीखी चमक निकाली और एक साथ दहाड़ने लगे।